नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study For UPSC PCS में स्वागत है। आज तारीख है 27 नवंबर 2023 ईस्वी। नवंबर का अंतिम कुछ दिन बस बाकी है, उसके बाद दिसंबर आ जाएगा, फिर आप नए साल में प्रवेश कर जाएंगे दिसंबर के पश्चात 2024 में। तो आज का newspaper आर्टिकल discussion वीडियो होगा, ये काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगे आ, और उसके साथ आर्टिकल भी मैं एक डिस्कस करूँगा जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो आ, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, Answer writing का जो ग्रुप था अपना, जिसमें 200 पर मंथ था, उसको अब होल्ड कर दिया गया है। उसमें 400 लोग हो गए हैं, इसलिए अब उसमें और ज़्यादा मैं ऐड नहीं कर सकता हूँ। नया ग्रुप मैंने बनाया है, तो अगर आपको जुड़ना हो तो जल्दी जुड़िएगा, क्योंकि उसमें भी ज़्यादा लोग नहीं रख पाऊँगा मैं, आ, कम ही लोग रहेंगे तो सही रहता है। क्वालिटी देना है मुख्य रूप से, शुरुआत है अभी चैनल का, तो क्वालिटी दूंगा तभी तो लोग टिकेंगे। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, अगर आपको जुड़ना हो तो टेलीग्राम का मेरा लिंक दिया हुआ रहता है डिस्क्रिप्शन में, है ना, तो वहाँ पर आप मुझे मैसेज कीजिए, आपको ऐड कर दिया जाएगा। कॉस्ट थोड़ा सा बढ़ाया मैंने, ओके। लेकिन चलिए छोड़िए, आगे बढ़ते अपने न्यूज़ पर चलते हैं। न्यूज़ से पहले एक चीज़ और बता देता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं अभी से कि क्या किया जाए, किसके लिए, तो अभी से एमसीक्यू प्रैक्टिस करें क्या। देखिए, एमसीक्यू प्रैक्टिस अभी से मुझे नहीं लगता है करना चाहिए आपको। जून जुलाई से पहले तो एग्ज़ाम कतई नहीं होने जा रहा है, उसके बाद ही होगा, उससे पहले तो नहीं होगा। तो आपके पास मेंस के लिए समय ही नहीं रहेगा। बहुत सारे बच्चे जो अभी मेंस पास कर, पीटी पास किया है जिन्होंने, वो अब मैसेज करते हैं कि सर मेंस की तो बिल्कुल तैयारी नहीं है, क्या करें, पंद्रह दिन में तो तैयार हो नहीं सकता, दिसंबर में मेंस है उनका। इसलिए मैं आपको हमेशा एक चीज़ बोलता रहता हूँ कि क्या कि मेंस की तैयारी अच्छे से कीजिए, आपका पीटी का अधिकांश हिस्सा जो है वो तैयार हो जाएगा। कोई मैं रोज़ एक ही चीज़ दोहराता इसलिए हूँ क्योंकि रोज़ बच्चे एक ही चीज़ पूछते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मेंस को अच्छे से तैयार कीजिए, उसके बाद पीटी के लिए बस आपको प्रैक्टिस करना होगा। अब मेंस को कैसे तैयार करना होता भाई, तो जीएस के जो भी सब्जेक्ट हैं उसको डेली टारगेट करके पढ़िए, हिस्ट्री पढ़िए, पॉलिटी पढ़िए, ज्योग्राफी पढ़िए, इकोनॉमिक्स पढ़िए, इनके सवालों को लिखिए, Answer writing कीजिए प्रीवियस ईयर मेंस के, यूपीएससी मेंस के सवालों को लिखिए। तो ये सब जब आप करते हैं ना, तो आपका पीटी का अधिकांश हिस्सा तैयार हो जाता है। उसके बाद बचता है आपका बिहार स्पेशल का हिस्सा, जो पीटी में पूछा जाता है, दो चार सवाल पूछे जाते हैं, तो वो तो आपको प्रैक्टिस से मैं सिखा दूंगा। तो इसलिए अगर पढ़ाई सच में सीरियसली बीपीएससी करना चाहते हैं तो ढंग से स्ट्रेटजी बनाकर कीजिए, और मैं एक वीडियो आज ले आऊँगा जिससे आपको मदद भी मिले, ओके। देखिए, सबसे पहला है आज का, rule for citizenship amendment act will be framed by March से मिनिस्टर ने बोला है। ये मिनिस्टर कौन है, तो ये हैं अजय कुमार मिश्रा, इन्हीं के पुत्र निजी ने यूपी में याद है किसानों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दिया था। तो ये बोल रहे हैं कि 2019 का जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, उसका रूल अभी तक नहीं बना है। आपको नहीं पता होगा, अभी पता चला होगा। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जिसको लेकर दंगा फसाद सब हो गया था दिल्ली सब में, वो एक्ट जो है वो आज तक लागू नहीं किया गया है। अब लागू किया जाएगा, उसको रूल तक नहीं बनाया इन्होंने। उसके नाम पर देश में जगह जगह प्रदर्शन हुए, दंगे हो गए, क्या क्या नहीं हो गया, तो उसको देखेंगे हम लोग। लेकिन उससे पहले आज मैं आपको गिग इकोनॉमी के बारे में समझाऊंगा। क्यों? क्योंकि देखिए गिग इकोनॉमी के बारे में जानना ज़रूरी है, क्योंकि चर्चा में भी है। क्यों है चर्चा में? देखिए ये कांग्रेस पार्टी है, to reach out over 80 lakh gig workers in country. 80 lakh जो गिग वर्कर हैं, 80 लाख हैं, आप इमेजिन कर सकते हैं कितनी बड़ी संख्या है। इनसे कांग्रेस जुड़ने, या मुझे नहीं मतलब कौन सी जुड़ने जा रही जुड़ने, मुझे क्या मतलब है कि गिग वर्कर्स क्या होते हैं और गिग इकोनॉमी क्या होती है। नए दौर में जो नई इकोनॉमी की प्रणाली बन रही है उसमें गिग इकोनॉमी जो है वो सबसे ज़्यादा आपका क्या हो रहा है, तो जॉब प्रोवाइड करने में नंबर वन पर आ रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें जॉब ही इस तरह के होते हैं। अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, अभी मैं आपको समझा देता हूँ गिग इकोनॉमी क्या होती है। ओके, और इस आर्टिकल के बाद जो अपना दूसरा न्यूज़ होगा वो होगा अखिल भारतीय न्यायिक सेवा से संबंधित, जो हमारे राष्ट्रपति महोदया ने चर्चा की है, तो वो सवाल पूछे जाने की संभावना उसको भी देखेंगे। क्या है कि भारत में गिग इकोनॉमी से अभिप्राय लोगों द्वारा प्रायः ऊबर, ओला, स्विगी और जोमैटो जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से अस्थायी या लचीली प्रकृति की नौकरी से है। किससे है? तो ओला, ऊबर, स्विगी, जोमैटो, फ्लिपकार्ट, इन सब में जो लोग काम करते हैं ना, उनको क्या कहा जाता है? गिग इकोनॉमी कहा जाता है। अस्थायी होते हैं इन सब में, डेली वेजेस पर या पर डिलीवरी पर या इस तरह के काम करते हैं ये लोग। समझ में आ रहा होगा आपको किन चीज़ों की मैं बात कर रहा हूँ। और अगर आज अपने आस पड़ोस में आप देखेंगे तो इस तरह के काम करने वाले लोगों की संख्या आपको ज़्यादा दिखेगा। ठीक है, हाल ही के वर्षों में इस प्रकार के कार्य की लोकप्रियता बढ़ी है क्योंकि यह कर्मियों के लिए अधिक लचीलापन एवं स्वतंत्रता प्रदान करता है। व्यवसायों के लिए एक लागत प्रभावी समाधान भी हो सकता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स भी इसमें से जुड़ते हैं। पूछिए क्यों? क्योंकि दिन भर पढ़ाई करते हैं और रात को खाना डिलीवर करके और थोड़ा बहुत पैसा कमा लेते हैं। तो इसलिए इसका लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी इतनी ज़्यादा है ना इसमें कि बहुत सारे लोग इसमें जुड़ते हैं और काम करते हैं इसमें। ओके, हालांकि गिग इकोनॉमी कर्मियों के लिए नौकरी की सुरक्षा, लाभों की कमी को लेकर चिंताएं भी मौजूद है। अनुमान है कि भारत में भविष्य में गिग इकोनॉमी का और विस्तार होगा, इसलिए इसे कर्मियों के अधिकार की रक्षा और उसके प्रति उचित व्यवहार सुनिश्चित करने के लिए सरकारी नियमों और नीतियों द्वारा समर्थित होना चाहिए। ये आर्टिकल ये बोल रहा है कि देखिए आने वाले समय में तो गिग इकोनॉमी का दायरा और बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि ऑनलाइन जो लोगों का जो हैबिट बढ़ रहा है ऑनलाइन चीज़ों को खरीदने का, बेचने का, खाने पीने का, तो इसके कारण से क्या हो रहा है धीरे धीरे तो इस तरह की जो इकोनॉमी है या इस तरह के जो वर्कर्स हैं उनकी संख्या धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। तो संख्या अगर किसी की बढ़ रही है तो सरकार को ये चीज़ सोचना चाहिए कि भाई उनको सही से मिल रहा है कि नहीं, वेजेज मिल रहे हैं कि नहीं, उनको वेतन मिल रहा है कि नहीं, उनका जो सामाजिक सुरक्षा है जैसे बीमा है, हेल्थ है, ये सब चीज़ें उनको मिल रही हैं कि नहीं मिल रही है, इन सब चीज़ों को सुरक्षित करना किसकी जिम्मेदारी हो जाती है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी हो जाती है। गिग इकोनॉमी क्या होता है, तो पूरे दुनिया में ही इसका चलन बढ़ा है। आपके समझ में तो आ गया होगा कि मैं किस इकोनॉमी की बात कर रहा हूँ। गिग इकोनॉमी एक मुक्त बाजार प्रणाली है जिसमें आम रूप से अस्थायी कार्य अवसर मौजूद होते हैं। विभिन्न संगठन अल्पकालिक संलग्नता के लिए स्वतंत्र कर्मियों के साथ अनुबंध करते हैं। अब अल्पकालिक यानी कि थोड़े दिन के काम के लिए, या कर्मी जो होते हैं वो भी इसीलिए जुड़ते हैं कि भाई मैं अपने हिसाब से इसमें लॉगिन करके ज्वाइन करूंगा और फिर अपने हिसाब से लॉग आउट कर जाऊंगा। गिग इकोनॉमी की फ्लेक्सिबिलिटी के कारण ही उसमें बहुत सारे लोग जुड़ते हैं। ठीक है, गिग वर्कर है वह व्यक्ति जो गिग कार्य व्यवस्था में भाग लेता है या कार्य करता है, पारंपरिक नियोक्ता कर्मचारी संबंध के बाहर ऐसी गतिविधि से आय अर्जित करता है, वही होता है गिग वर्कर। अब भारत में गिग का वर्कर्स की संख्या कितनी ज़्यादा है? देखिए, बोस्टन कंसल्टेंसी ग्रुप की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के गिग कार्यबल में सॉफ्टवेयर साझा सेवा, पेशेवर सेवा जैसे उद्योगों में कार्यरत पंद्रह मिलियन कर्मचारी। आप इमेजिन कर सकते हैं कितनी बड़ी संख्या है गिग वर्कर्स की। अगला क्या है, देख सकते हैं आप गिग वर्कर किस किस सेक्टर में काम करते हैं। इस तरह का डेटा आपको कहाँ पर यूज करना है, जहाँ पर गिग इकोनॉमी से जुड़ी हुई चीज़ें आपसे पूछी जाएगी तो आप उसको एग्जाम में यूज कर सकते हैं। रिटेल ट्रेड व सेल में, ये जो रिटेल ट्रेड व सेल, जैसे आप जियो मार्ट से सामान मंगाते हैं, ब्लिंकिट से मंगाते हैं कि तुरंत आ जाता है सामान, इस तरह में कितने हैं तो छब्बीस दशमलव छः परसेंट, लगभग में एक चौथाई से थोड़ा सा ज़्यादा हिस्सा इन गिग वर्कर्स का कहाँ पर काम करता है, तो रिटेल ट्रेड व सेल में काम करता है। ट्रांसपोर्टेशन में तेरह परसेंट है, फाइनेंस व इंश्योरेंस में सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट लोग काम करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में छः दशमलव दो परसेंट और एजुकेशन में एक परसेंट गिग वर्कर काम करते हैं। एक परसेंट, एक परसेंट कहाँ पर, तो एजुकेशन में। अब देखिए नीति आयोग का रिपोर्ट है जिसे बताया गया कि forty seven percent are in medium skilled job, यानी कि मध्यम कौशल वाले जॉब जिसमें ज़्यादा आपको स्किल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। 47 परसेंट जो गिग वर्कर हैं वो वैसे काम करते हैं। जैसे मान लीजिए ओला उबर का कैब चलाना होगा तो उसमें ड्राइवर को आना चाहिए कैब चलाना, और कार चलाना कोई बहुत बड़ा स्किल नहीं है, ठीक है। वहीं आपको फूड डिलीवर करना है तो उसमें तो और कम स्किल चाहिए, आपको बस क्या करना चाहिए, आपको बस गाड़ी चलाना आना, बाइक चलाना आना चाहिए, और क्या है तो मोबाइल का ऐप आपको ऑपरेट करना आना चाहिए। तो इनके पास कोई वैसा आपको स्किल्ड नहीं मिलेगा, ये नीति आयोग का रिपोर्ट भी कहता है। इकतीस percent are low skilled job, इकतीस परसेंट तो उससे भी ज़्यादा कम स्किल वाले जॉब हैं। बाईस percent are in high skilled job, gig workers में केवल बाईस परसेंट के पास ही हाई स्किल्ड वाले जॉब है जिसमें बहुत ज़्यादा क्या पड़ती है, तो कौशल की आवश्यकता पड़ती है, स्किल की आवश्यकता पड़ती है। भारत में गिग इकोनॉमी के विकास के चालक कौन से हैं, तो इंटरनेट व मोबाइल प्रौद्योगिकी का उदय के कारण से गिग इकोनॉमी बढ़ा है। अगर इंटरनेट अच्छा नहीं होता तो स्विगी, जोमैटो और ये जो बड़ी बड़ी चीज़ें आप देखते हैं, कंपनियां देखते हैं ऑनलाइन, फ्लिपकार्ट, अमेजन और पता नहीं क्या क्या, ये सब क्या होता है, ये सब चल रहे होते क्या, तो नहीं, तो इनके कारण ही तो इन लोगों की संख्या बढ़ी है।
गिग वर्कर्स की। आर्थिक उदारीकरण भी आया है भारत में थोड़ा सा। भारत सरकार के आर्थिक उदारीकरण संबंधी नीतियों से प्रतिस्पर्धा एवं अधिक खुले बाजार को बढ़ावा दिया है, जिसने गिग इकोनॉमी के विकास को प्रोत्साहित किया है। लचीले कार्य की बढ़ती मांग, लोगों के पास अब अपने काम के हिसाब, अपने समय के हिसाब से काम करने की स्वतंत्रता लोगों को चाहिए कि हम दिन में काम करें, हम रात में काम करें, हम घर से काम करें या हम कहीं दूर से बैठकर काम करें, ये सब चीज़ें। तो फ्लेक्सिबिलिटी इसको कहा जाता है, लचीलापन। तब कोई आदमी है जो रात को उबर कैब चलाना चाहता है, दिन भर किसी और काम को करना चाहता है, तो ये भी संभव हो सकता है इसमें। इसका जो लचीलापन है ना, इसके कारण से भी इसका दायरा जो है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। जनसांख्यिकी संबंधी कारक, गिग इकोनॉमी युवा, शिक्षित और महत्वाकांक्षी भारतीयों की बढ़ी और बढ़ती संख्या से भी प्रेरित है, जो अतिरिक्त आय सृजन के साथ अपनी आजीविका में सुधार की इच्छा रखते हैं। दिन में कोई और जॉब कर लिया, रात को कैब चला लिया, इस तरह की चीज़ें भी आपको बैंगलोर और दिल्ली जैसे शहर में आम होता हुआ दिखेगा। ई कॉमर्स का विकास, भारत में ई कॉमर्स के तेज़ी से विकास के कारण डिलीवरी और लॉजिस्टिक सेवाओं की मांग में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, जिसके कारण इस क्षेत्र में गिग इकोनॉमी का विकास हुआ है। किस क्षेत्र में? तो ई कॉमर्स के क्षेत्र में, जो अभी मैं नाम ले रहा था फ्लिपकार्ट, अमेजन, सबका इस क्षेत्र में। ओके, अब इससे जुड़े हुए कौन कौन से मुद्दे हैं भाई भारत में, कौन कौन सी असुरक्षा है या सुरक्षा है, उन सब चीज़ों को ज़रा ध्यानपूर्वक देखते हैं। समझ में आ रहा होगा आपको। देखिए ये सब टॉपिक आपको इरेलीवेंट नहीं लगना चाहिए, क्योंकि यही सब टॉपिक है आपके लिए आजकल के दौर में रिलेवेंट। कभी भी पूछ सकता है मेंस में आपसे कि बताइए गिग इकोनॉमी क्या है, सीधा सीधा यही पूछ लेगा। अब वहाँ पर आप डिटेल में अगर नहीं लिखेंगे लॉन्ग फॉर्मेट में तो आपके पास आपका नंबर कट जाएगा, इसलिए आपको पता तो होना चाहिए कि भाई क्या है। नौकरी और सामाजिक सुरक्षा का भाव, भारत में कई तरह के गिग कामगार श्रम संहिता के दायरे में नहीं आते। श्रम संहिता का तात्पर्य है, श्रम संहिता में जब भी कोई आएगा तो उसका मिनिमम वेज तय होगा कि भाई उसको कम से कम इतना पारिश्रमिक तो मिलना चाहिए। स्वास्थ्य बीमा सेवानिवृत्ति योजनाओं जैसे लाभों तक उनकी पहुंच नहीं है। हेल्थ बीमा, हेल्थ और इन सब कुछ कंपनियों ने देना शुरू किया है। कुछ कंपनियां अपने गिग वर्कर्स को हेल्थ और इंश्योरेंस वगैरह देती हैं तो, लेकिन अधिकांश जो है उनको नहीं मिलता है और सेवानिवृत्ति के बाद का भी उनके पास कोई भी ऐसा नहीं होता है। इसके अतिरिक्त गिग कामगारों को प्रायः आघात या बीमारी की स्थिति में पारंपरिक कर्मचारियों के समान उस स्तर की सुरक्षा प्राप्त नहीं होती। अगर बीमार हो गए तो बीमार हो गए, हमारा क्या जा रहा है, इस तरह का भी होता है बड़ी कंपनियों का। डिजिटल डिवाइड भी है। गिग इकोनॉमी व्यापक रूप से टेक्नोलॉजी और इंटरनेट एक्सेस पर निर्भर करती है, फिर उन लोगों के लिए एक बाधा उत्पन्न करती है जिसके पास इन संसाधनों तक पहुंच नहीं है। यह आय असमानता को और बढ़ा देती है। गिग इकोनॉमी किसके लिए है भाई? तो जिनके पास इंटरनेट और इन सब चीज़ों की पहुंच है उन्हीं के लिए है। जो इससे भी निम्न तबके हैं जिनके पास इन सब चीज़ों की पहुँच नहीं है, वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। डेटा की कमी, भारत में गिग इकोनॉमी के संबंध में डेटा और शोध की कमी है, जिससे नीति निर्माताओं के लिए आकार, दायरा और अर्थव्यवस्था एवं कार्यबल पर इसके प्रभाव को समझना कठिन हो जाता है।
कंपनियों द्वारा शोषण, भारत में गीग कर्मियों का प्रायः पारंपरिक कर्मचारियों की तुलना में कम भुगतान किया जाता है। वे उनकी तरह की कानूनी सुरक्षा से भी वंचित होते हैं। ये पिछले साल बहुत सारे जो डिलीवरी मैन हैं ब्लिंकिट के और ये सब, उन्होंने प्रदर्शन भी किया था कि आप हमें कम क्यों देते हो पैसा, पर डिलीवरी पर इनके पैसे कम कर दिए गए थे। लोगों को सस्ता देने के चक्कर में इनके पैसे काट लिए जाते हैं। ठीक है, टेन मिनट में आपको डिलीवरी भी चाहिए, आप घर से निकल कर एक दूध का पैकेट लेने नहीं जा सकते हैं, लेकिन आप पैसे भी नहीं खर्च करना चाहते। और आप पैसे नहीं खर्च करेंगे तो किसका पैसा कटता है? कोई कंपनी अपने जेब से देती है कि नहीं? किसका कटता है? तो इन्हीं लोगों के पैसे काट लिए जाते हैं डिलीवरी वैन के। तो ये मैं क्या बता रहा हूँ आपको, ये मैं ये मैं बता रहा हूँ आपको कि इनके पैसे भी कम होते हैं और इनका कोई संघ या यूनियन भी नहीं है जो इनके लिए आवाज़ उठा सके। ठीक है, तो इनके लिए अभी सामाजिक और पॉलिटिकल चीज़ें जो हैं वो बनी नहीं हैं। जिस दिन बन जाएगी उस दिन इनका भी आवाज़ मुखर होगा। सामाजिक अलगाव भी होता है। गीग कर्मियाँ, गिग कर्मी पारंपरिक कर्मचारियों के समान सामाजिक संबंध व समर्थन प्रणाली से वंचित हो सकते हैं, क्योंकि प्राय वह स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं और भौतिक कार्यस्थल का अभाव रखते हैं। इसके अलावा और क्या होता है? इसके अलावा इसमें लैंगिक भेदभाव भी होता है। क्या होता है भेदभाव? क्या महिलाएं गीग कर्मी आसानी से बन सकती हैं? नहीं बन सकती। एक चीज़ और सुनिएगा, कोई लड़के अगर फेल हो जाता है, माना जाता है ऐसा, देखिए मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, समाज जो हमारा है वो क्या मानता है कि जिसका कुछ नहीं होता वो गीग कर्मी बन जाता है, जबकि लड़कियों के लिए माना जाता है कि जो इंडिपेंडेंट वुमेन है वो गीग कर्मी बन जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अगर कोई महिला डिलीवरी मैन का काम करती है, डिलीवरी वुमेन का, तो उसको माना जाता है इंडिपेंडेंट, और कोई अगर पुरुष काम करता है तो उसको लूजर माना जाता है, हमारे समाज के द्वारा माना जाता है। ये चीज़ मैं नहीं बता रहा हूँ। कोई महिला अगर चाय की दुकान खोल लेती है तो वो इंडिपेंडेंट हो जाती है, और कोई पुरुष अगर खोलता है तो वो लूजर हो जाता है। तो ये मैं आपको अंतर बता रहा हूँ कि लैंगिक भेदभाव भी इसमें होता है, दोनों स्तरों पर देखना होगा आपको। मैंने क्या बताया कि महिलाएं इसमें गीग कर्मियों में, जैसे डिलीवरी का काम है, ये सब चीज़ों में सामान्य रूप से नहीं जुड़ पाती हैं। रात को डिलीवरी पुरुष आसानी से कर लेते हैं, महिलाएँ नहीं कर पाती हैं, उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी वहाँ पर थोड़ा सा कम हो जाता है। बाकी चीज़ें तो मैंने अपने मन से बोल दी, आगे बढ़ते हैं। आगे की राह क्या है? स्पष्ट विनिमय। भारत सरकार को गीग कर इकोनॉमी के लिए स्पष्ट विनिमय और नीति स्थापित करनी चाहिए ताकि गीग कर्मियों की सुरक्षा सुनिश्चित हो व कंपनियों को जवाबदेह ठहराया जा सके। सामाजिक सुरक्षा आवरण सरकार को सुनिश्चित करना चाहिए गीग कर्मियों की पेंशन योजना, स्वास्थ्य बीमा जैसे सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रम तक पहुंच हो, उनकी सोशल सिक्योरिटी उनको भी मिले। अगला क्या है? इसके साथ ही पारंपरिक कर्मचारी के समान ही उनको सब कुछ अधिकार मिलना चाहिए, शिक्षा और प्रशिक्षण मिलना चाहिए, निष्पक्ष प्रतिस्पर्धा और नवाचार को प्रोत्साहित करना चाहिए, महिला सशक्तिकरण को गीग इकोनॉमी से संबद्ध करना चाहिए कि महिलाएं भी जब चाहें तब डिलीवरी का या कोई भी काम गिग इकोनॉमी जो पुरुष कर रहे हैं वो सारे काम महिलाएं भी कर सके। आज भी बहुत गिनी चुनी महिलाएं इस क्षेत्र में आई हैं, उनको भी आना चाहिए थोड़ा सा, जब इक्वालिटी की बात करते तो उनको भी इसमें शामिल होना चाहिए। सरकार को थोड़ा सा पुश करना चाहिए कि भाई आप लोग भी इसमें शामिल होइए, हम आपको सामाजिक सुरक्षा और सड़क की सुरक्षा दोनों मुहैया करवाएंगे। सरकार को ये जिम्मेदारी तो उठानी ही पड़ेगी ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक पर चलते हैं। जो मैंने 2019 का सीए एक्ट की चर्चा की थी उसको मैं बता देता हूँ। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019। देखिए, नागरिकता संशोधन और बहुत सारे अधिनियम आए हैं। नागरिकता के लिए एक्ट भी बनाया गया था 1955 में, जिसके तहत कुछ दिन पहले ही पाकिस्तान के जो प्रवासी लोग थे राजस्थान में रह रहे, उनको नागरिकता प्रदान किया गया था। बहुत दिनों से वो रह रहे थे। तो नागरिकता का एक और कानून 2019 में जो संशोधन किया गया 1955 में, और क्या संशोधन किया गया कि भाई बगल अगल के देश से, कौन-कौन से देश, तो अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, जो तीन देश जो पहले भारत का कभी हिस्सा को, अब अफगानिस्तान तो बहुत पहले हुआ करता था, बांग्लादेश और पाकिस्तान और अफगानिस्तान, क्योंकि यहाँ से जो नॉन मुस्लिम, सही सुन रहे हैं आप, जो मुस्लिम नहीं हैं वो अगर भारत आते हैं किसी भी तरह से, तो क्या होगा, उनको हम नागरिकता प्रदान करेंगे। और भारत कब तक आना चाहिए था उनको, ये सब डेट भी देखेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, सीए का उद्देश्य अफगानिस्तान, बांग्लादेश या पाकिस्तान के हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन व पारसी ईसाई समुदाय, कौन कौन से हो गए, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई समुदाय के प्रवासियों को नागरिकता देना था। यह बारह दिसंबर 2019 को अधिसूचित किया गया कि 10 जनवरी 2020 को लागू हुआ था, 10 जनवरी 2020 को लागू हुआ था, लेकिन आज तक नॉट अ सिंगल किसी को नागरिकता इसके तहत दिया गया है, एक नागरिकता नहीं दी गई है किसी को भी। सीए की चुनौती क्या है, विशेष लक्षित समुदाय। ऐसा आशंका है कि सीए के बाद राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर देशव्यापी संकलन किया जाएगा। देखिए ये सब चीज़ें तो आ, बोलने की चीज़ है कि होगा कि नहीं होगा, एनआरसी सीए होगा कि नहीं होगा। सीए तो लागू हो गया है लेकिन उसके तहत नागरिकता नहीं दिया गया। दूसरी चीज़ क्या है कि इस पर क्या सबसे बड़ा आरोप लगता है कि आपने मुस्लिमों को क्यों छोड़ दिया, आपने श्रीलंका से आने वाले जो तमिल लोग हैं उनको क्यों छोड़ दिया, वो भी तो प्रताड़ित होकर आ रहे हैं। अगर कोई मुस्लिम पाकिस्तान से भागकर आ रहा है तो यानी कि वो प्रताड़ित है, क्योंकि वो मुस्लिम का देश है, वो फिर भी वहाँ से भाग रहा है तो यानी कि प्रताड़ित है। तो ये इस पर आरोप लगते हैं, पक्ष और विपक्ष दोनों आपको पता होने चाहिए। ओके, क्या है, उत्तर पूर्व से संबंधित मुद्दा भी है। यह उन्नीस सौ पचासी के असम समझौते का खंडन करता है, जिसमें कहा गया था कि 25 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद बांग्लादेश से आने वाले अवैध प्रवासी, चाहे वे किसी के भी धर्म को हो, निर्वासित कर दिया जाएगा। असम में अनुमानित 20 मिलियन अवैध बांग्लादेशी प्रवासी हैं। ये प्रवासी राज्य के संसाधन अर्थव्यवस्था पर दबाव डालने के अलावा राज्य के जनसांख्यिकी का अनिवार्य रूप से परिवर्तित करते हैं। देखिए दरअसल में इसमें रखा क्या गया था कि जो लोग 2014 से पहले भारत प्रवेश कर चुके हैं, इन समुदाय को लोग और इन देशों से, उन सभी को नागरिकता प्रदान की जाएगी, यही रखा गया था इसमें। लेकिन आगे क्या हुआ इसमें कि एक असम एकॉर्ड हुआ था राजीव गांधी जी और असम स्टूडेंट यूनियन के बीच में 1985 में। इसमें कहा गया था कि दरअसल में देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर का बांग्लादेश वॉर याद कीजिए, उसमें क्या हुआ था कि बांग्लादेश से बहुत सारे प्रवासी लोग भाग भाग कर भारत आ गए थे।
और वो असम में या नॉर्थ ईस्ट के बहुत सारे राज्यों में बस गए थे। अब वहाँ पर असम में क्या हुआ, इसके कारण से डेमोग्राफिक डिविडेंड हो गया कि भाई जो वहाँ पर लोगों का एक क्षेत्र था कि ये हिंदू बहुल क्षेत्र है, कई सारे जगह वो मुस्लिम बहुल क्षेत्र हो गया। स्पष्ट रूप से मैं आपको कह रहा हूँ। इसके कारण से वहाँ पर सामाजिक जो ताने बाने थे वो बिगड़ने शुरू हो गए कि और जनजातीय लोग जो होते हैं वो कभी भी बाहरी हस्तक्षेप को स्वीकार भी नहीं करते हैं। इसके कारण से असम में बहुत ज़्यादा प्रदर्शन होते थे कि जो बांग्लादेश से प्रवासी लोग आए हैं उनको बाहर कीजिए। अब भारत सरकार ने बोला कि जो लोग बांग्लादेश, पाकिस्तान और इन सब जगहों से आए हम उन सबको क्या करेंगे, तो अधिकार देंगे, नागरिकता देंगे। लेकिन उसमें नॉन मुस्लिम और मुस्लिम सभी को असम से बाहर करना था। लेकिन भारत सरकार ने बोला कि हम केवल मुस्लिमों को वहाँ से नागरिकता के नागरिकता नहीं देंगे, बाकी लोगों को तो हम नागरिकता देने जा रहे हैं। इसको लेकर असम सरकार जो है और असम की राजनीति जो है वो तेज हो गई थी कि भाई आपने तो बोला था कि हम किसी को नागरिकता नहीं देंगे, फिर आप यहाँ पर गैर मुस्लिमों को दे रहे हो और मुस्लिमों को नहीं दे रहे हो, हमें तो दोनों से ही दिक्कतें थी यहाँ पर। तो इस चीज़ को समझिएगा थोड़ा सा, ओके। असम में अनुमानित 20 मिलियन आबादी अवैध प्रवासी रहते हैं। कितने? 20 मिलियन। इसमें मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों होते हैं। और ये प्रवासी राज्य के संसाधन अर्थव्यवस्था पर दबाव डालने के अलावा राज्य की जनसांख्यिकी को अनिवार्य रूप से परिवर्तित करते हैं। मौलिक अधिकार के खिलाफ आलोचकों का तर्क है कि यह संविधान के अनुच्छेद 14 समानता का अधिकार की गारंटी देता है, जो नागरिकों और विदेशियों दोनों पर लागू होता है। आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30 ये केवल भारतीय नागरिकों पर लागू होता है। आर्टिकल 15, 16, 19, 29, 30 ये केवल भारतीय नागरिकों पर लागू होता है। बाकी आर्टिकल 14 हो गया, 18 हो गया और जितने भी हैं वो सब के सब किस पे लागू होते हैं? भारतीय और विदेशी दोनों पर समान रूप से लागू होते हैं। तो अगर कोई बाहर से आया भी है तो समानता का अधिकार के तहत आप उनको बाहर नहीं कर सकते हैं। इस चीज़ को ध्यान में रखिए, अगर आप उन पर भेदभाव धर्म के आधार पर नहीं कर सकते हैं। संविधान के प्रस्ताव में निहित धर्मनिरपेक्ष के सिद्धांत का भी उल्लंघन है कि भारत में कोई भी फैसला धर्म पर आधारित नहीं लिया जाएगा। जब भी लिया जाएगा तो धर्मनिरपेक्षता का ध्यान में रखा जाएगा। सरकार किसी विशेष धर्म के प्रति झुकाव नहीं प्रदर्शित करेगी और किसी विशेष धर्म से अलगाव नहीं प्रदर्शित करेगी। तो इस चीज़ का भी उल्लंघन करता है सीएए। भेदभावपूर्ण है। भारत में कई अन्य शरणार्थी हैं जिनमें श्रीलंका के तमिल, म्यांमार के हिंदू रोहिंग्या ये अधिनियम के दायरे में नहीं आते हैं। प्रशासन में कठिनाई होगी। सरकार के अवैध प्रवासी और सताए गए लोगों के बीच में अंतर करना मुश्किल होगा। द्विपक्षीय संबंधों में बाधा होगा। यह अधिनियम उपयुक्त तीन धर्मों में धार्मिक उत्पीड़न पर प्रकाश डालता है। इस प्रकार हमारे साथ द्विपक्षीय संबंधों को खराब कर सकता है। बांग्लादेश के साथ हमारे संबंध खराब हो सकते हैं, पाकिस्तान के साथ तो खराब हैं ही, अफगानिस्तान के साथ भी हमारे संबंध जो है वो खराब हो सकते हैं। इसके कारण से भी क्या बोला जा रहा है कि ये सी ए क्या, क्या करता है, तो भेदभावपूर्ण एक एक्ट है। लेकिन अब इसके पॉजिटिव पॉइंट भी देखते हैं क्या है।
देखिए, दुनिया भर में प्रवासियों को आने पर रोक लगाया जा रहा है। आप यूरोप जाएंगे तो पोलैंड जैसा जो देश है उसने किसी भी नॉट अ सिंगल मुस्लिम प्रवासी को अपने देश में घुसने दिया, जबकि यूक्रेन के उसने प्रवासियों को भारत, यूक्रेन के प्रवासियों को घुसने दिया पोलैंड में और उनको शरण भी दिया वहाँ पर। तो ये मैं क्या बता रहा हूँ आपको कि दुनिया भर में शरणार्थी और प्रवासियों के संकट से जूझ रहा है। हर देश की संसाधन सीमित होते हैं। और एक चीज़ मुझे बताइए, ये पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान ये मुस्लिम कंट्री हैं, तो वहाँ पर गैर मुस्लिमों के साथ ज़्यादा भेदभाव होता है। तो इसीलिए भारत सरकार ने एक्ट बनाया था कि गैर मुस्लिमों के लिए जब वहाँ से भाग कर आ गए हैं भारत में 2014 से पहले, उन सभी को क्यों ना भारत में क्या किया जाए, नागरिकता दे दी जाए, क्योंकि वो रह तो रहे ही हैं भारत में, लेकिन बहुत ही जिल्लत भरी ज़िंदगी रह में जी रहे हैं, उनके पास एक आईडी कार्ड तक नहीं होता है। इसलिए भारत सरकार ने इस तरह का अधिनियम को लाया था और ये कहीं ना कहीं क्या करेगा, मानव अधिकार का संरक्षण भी करेगा। तो आपको प्लस और माइनस दोनों पॉइंट ध्यान में रखना होगा और ये भी आपको बताना होगा कि बहुत ज़्यादा आबादी बढ़ जाने के कारण से प्रवासियों का आबादी का बोझ ज़्यादा पड़ जाएगा हम पर, तो हम अपने लोगों के लिए कहाँ से संसाधन इकट्ठा कर पाएंगे। अगर बाहरी लोगों का भी ज़्यादा दबाव बढ़ जाएगा तो हम अपने लोगों को कहाँ से संसाधन दे पाएंगे। तो इसलिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, तो सीएए को लागू करना पड़ेगा। दोनों तरीके को याद रखिएगा। अगले टॉपिक पर चलते हैं। अगला टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला टॉपिक क्या है, तो वो यही है, President Murmu call for all India judicial service. प्रधान हमारे जो राष्ट्रपति महोदय हैं उन्होंने बोला है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस बनना चाहिए। एक और है, पार्लियामेंट सुप्रीम से Dhankhar on constitution day. देखिए कल क्या था, तो संविधान दिवस था। संविधान दिवस कब से बनाना शुरू किया गया है ये आप मुझे बता सकते हैं कमेंट करके, संविधान दिवस कब से मनाना शुरू किया गया है। और ये जो जयदीप धनखड़ जी हैं ये कौन है, तो उपराष्ट्रपति महोदय हैं। इन्होंने क्या बोला कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, जबकि सुप्रीम कोर्ट क्या बोलता है कि भाई हमें समीक्षा का अधिकार दिया गया है। जब आप पार्लियामेंट सुप्रीम बोलते हो उसका ये तात्पर्य होता है कि पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया कोई भी एक्ट, कोई भी संशोधन, कोई भी आदेश, ये जो होगा ये सुप्रीम होगा, कोई इसका उल्लंघन नहीं करेगा, कोई भी इसकी समीक्षा नहीं कर सकता है, कोई भी इसको रिव्यू नहीं कर सकता है। सुप्रीम का तात्पर्य क्या होगा कि न्यायिक समीक्षा की शक्ति संविधान के किसी के पास नहीं है, किसी एक्ट का किसी के पास नहीं है। जबकि ब्रिटेन का संसद जो है वो क्या है, सुप्रीम है। कैसे, तो वहां पर जो एक्ट पारित हो जाता है वो लागू हो जाता है। ठीक है, सुनिएगा जरा ध्यान से, मैं जो समझाना चाह रहा हूं उसको। जबकि भारत में क्या है, अमेरिका में क्या है, जहां पर भी लिखित संविधान है दुनिया भर में, वहां पर क्या है, जुडिशियल रिव्यू का एक सिस्टम बन जाता है अपने आप, जहां पर भी लिखित संविधान है। अपने देश में आर्टिकल 32 के तहत, आर्टिकल 13, 32, 226 और भी बहुत सारे आर्टिकल हैं जिसके तहत क्या दिया गया है, तो आपको न्यायिक समीक्षा, जुडिशियल रिव्यू का अधिकार दिया गया सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को।
हाई कोर्ट को जुडिशियल रिव्यू का ज़्यादा अधिकार है सुप्रीम कोर्ट के कंपेयर में। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। हाई कोर्ट न केवल संविधान पर बल्कि कोई और भी कानून के आधार पर न्यायिक समीक्षा कर सकती है, जबकि सुप्रीम कोर्ट संविधान में जो लिखे हुए चीज़ें हैं उसके उल्लंघन के आधार पर न्यायिक समीक्षा करती है। तो हाई कोर्ट के पास न्यायिक समीक्षा की अधिक विस्तार होता है, अधिक दायरा उसका बढ़ा हुआ होता है। इसको ध्यान में रखिएगा। दूसरा चीज़ सुनिएगा, ये अगर पक्ष में लिखना हो तो आप ये लिख सकते हैं कि जो जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि हैं वही अगर जनता के लिए एक्ट बना रहे हैं तो इसमें किसी को क्या दिक्कत होना चाहिए भाई? सुनिएगा, मैं दोनों चीज़ों को बताऊंगा आपको, है ना। ये आप बता सकते हैं ना कि भाई जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि हैं लोकसभा राज्यसभा में या विधानसभाओं में, वो अगर कोई एक्ट बना रहा है तो जनता के लिए बना रहा है वो, इसमें किसी न्यायालय को कैसे हस्तक्षेप करना चाहिए? दूसरा पक्ष क्या हो सकता है, न्यायालय क्या बोलेगा कि अगर जनता के प्रतिनिधि इतने ही अच्छे हैं तो लोग हमारे पास आते ही नहीं मूल अधिकार के उल्लंघन को लेकर। जनता के प्रतिनिधि इतने ही अच्छे हैं तो भारत में पचहत्तर वर्षों के बाद भी अस्सी करोड़ लोगों को अन्न और खाद्यान्न नहीं बांटना पड़ता गरीबी के कारण। इतना गरीबी कहाँ से आ गई? जनता के प्रतिनिधि इतने ही अच्छे हैं तो। जनता के प्रतिनिधि ने तो आपका कौन सा एक्ट बनाया है, तो चुनावी फंडिंग के लिए भी एक्ट बनाया है, जबकि वो एक्ट में पता है कितनी सारी खामियां हैं। तो जनता के प्रतिनिधि के, के आधार पर हम केवल ये चीज़ों की स्वतंत्रता नहीं दे सकते हैं। अपने देश में सर्वोच्च कौन है? ना तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, ना तो हमारा संसद है, सर्वोच्च है हमारा संविधान, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वही सर्वोच्च है अपने देश में। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ये खींचातानी हमेशा से चला है। अगर आप नेहरू जी के समय से देखेंगे तो नेहरू जी के समय में आपको पार्लियामेंट की सुपरमेसी दिखेगी। क्यों? क्योंकि उस समय पार्लियामेंट में जितने भी लोग थे वो सारे के सारे राष्ट्रीय आंदोलन से लड़कर आए थे, लाठियां खाई थी, जेल गए थे, तो उनके मनसा पर कभी भी सुप्रीम कोर्ट ने कोई संदेह नहीं किया। लेकिन जब नेहरू जी की मृत्यु होती है और उसके बाद इंदिरा गांधी जी बनती हैं प्राइम मिनिस्टर, वहाँ से आपको सुप्रीम कोर्ट और संसद के बीच में खींचातानी शुरू होती दिखेगी। उसके बाद से क्या होता है, इंदिरा गांधी जी ने तो एक बार सुप्रीम कोर्ट के जुडिशियल रिव्यू की शक्ति तक खींच डाली थी, वो ख़त्म कर दिया था। अपने मन पसंदीदा जजों को भी नियुक्त किया गया था, वरिष्ठ जजों को दरकिनार करते हुए अपने मन पसंदीदा जजों को नियुक्त किया गया था। इसके साथ साथ और क्या हुआ था, इसी से प्रताड़ित होकर 1973 ईस्वी में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। इसी संशोधन को लेकर आप देखेंगे कि 1970 से लेकर 75 तक में कम से कम 20 संशोधन हुए हैं संविधान में। इन्हीं सब संशोधनों से परेशान होकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने मूल ढांचे का सिद्धांत दिया था, जिसमें कहा था केशवानंद भारती मामले में कि आपको जो करना है परिवर्तन कीजिए संविधान में, जहां बदलना है मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी जहां बदलना है, उद्देशिका में परिवर्तन करना है कीजिए, लेकिन वो मूल ढांचे के विपरीत होगा तो मूल ढांचे के विपरीत जैसे ही जाएगा तो हम उसका क्या करेंगे, हम उसकी न्यायिक समीक्षा करेंगे। अब लोगों ने पूछा कि मूल ढांचा होता क्या है, तो मूल ढांचा उन्होंने बोला कि अनडिफाइन है।
मूल ढांचा क्या है? तो अनडिफाइन है, परि अपरिभाषित है। अब मूल ढांचा जैसे ही अपरिभाषित होता है कोई भी चीज़, तो हर चीज़ उसके दायरे में आ जाता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बोला कि मूल ढांचा अपरिभाषित है, समय समय पर हम अपने व्यक्ति और विवेक के हिसाब से समय के अनुकूल हम इस पर परिस्थितियों में देखेंगे कि किस चीज़ को मूल ढांचा का हिस्सा मानना चाहिए, किस चीज़ को नहीं मानना चाहिए। कुछ चीज़ों को मूल ढांचा का हिस्सा बताया गया है, जैसे धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता क्या है? तो मूल ढांचे का हिस्सा है, ठीक है। नागरिकता जैसी चीज़ें जो धर्मनिरपेक्षता के कानून का उल्लंघन करती हैं, तो ये कहीं ना कहीं मूल ढांचे का उल्लंघन करती हैं। इस पर देखिएगा आज न कल कुछ न कुछ तो फैसला होगा ही, मुझे नहीं पता क्या होगा, या हो सकता है भारत सरकार, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इसको इग्नोर कर दे, क्योंकि प्रवासियों का संकट ज़्यादा बढ़ रहा है इसलिए। तो मूल ढांचा का सिद्धांत कब लाया गया? तो 1973 में इसी विवाद से लड़ते हुए लाया गया था। अब हम लोग ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस को थोड़ा समझ लेते हैं कि क्या होता है ये और ये क्यों चर्चा में है। आने वाले समय में जिस प्रकार से ऑल इंडिया एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस होता है और आईपीएस का सर्विस होता है अखिल भारतीय स्तर पर, और जो भी होते हैं सर्विस, आईएफएस होता है और आईएएस होता है, आईपीएस का तो नहीं होता है। तो वो दो चीज़ें ऑल इंडिया स्तर पर होती है, अखिल भारतीय होती हैं। तो आपको मैं क्या बता रहा हूँ, अखिल भारतीय जुडिशियल सर्विस का एग्जामिनेशन भी आपको दिख सकता है आने वाले समय में। इस तंत्र को स्थापित किया जा रहा है कि जिस प्रकार से प्रशासनिक ढांचा एक है देश में, उसी प्रकार से न्यायिक ढांचा को भी क्यों ना एक किया जाए, क्यों वो आज तक अलग-अलग हैं। ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस। अब एक चीज़ और सुनिएगा यहाँ पर, आईएएस हो या फिर आईजेएस जो भी बोलते हैं ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस, इससे जुड़े हुए एक्ट जब भी बनेंगे तो उसकी शुरुआत कहाँ पर होगी, क्योंकि ये संघ को प्रभावित कर रहा है, ये राज्यों को प्रभावित करेगा, राज्य की शक्तियों को अमेंडमेंट करेगा, और इसलिए इसकी शुरुआत आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत में हमेशा राज्यसभा में होती है। क्या बोला मैंने? आईएएस संबंधी या आईजेएस संबंधी कोई भी एक्ट अगर बन रहा है, ऑल इंडिया अखिल भारतीय सेवा कोई भी स्थापित किया जाएगा, अखिल भारतीय सेवा कोई भी स्थापित किया जाएगा, अखिल भारतीय सेवा कोई भी स्थापित किया जाएगा। तीन बार बोला है मैंने इसीलिए क्योंकि यूपीएससी 2021 का 21 या 20 का सवाल है ये कि किस मामले में लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियां भिन्न होती हैं। तो अखिल भारतीयों को स्थापित करने के मामले में राज्यसभा की जो शक्तियां होती हैं वो ज़्यादा होती हैं, राज्यसभा के पास ज़्यादा शक्तियां होती हैं लोगों को, सॉरी इंडियन जो सर्विस होती है अखिल भारतीय सर्विस, उसको स्थापित करने के मामले में आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत में। ये सारा कुछ समझ में आ गया होगा आपको। अब चलते हैं कहाँ पर, तो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस में आपको बता देता हूँ। ए आई जे एस सभी राज्यों के लिए अतिरिक्त जिला न्यायाधीशों व जिला न्यायाधीशों का स्तर पर न्यायाधीशों की भर्ती केंद्रीकृत करने हेतु एक सुधार कर रही है कि जिला स्तर पर जितने भी न्यायाधीश वगैरह बनते हैं उन सभी की जो भर्तियां हों, जैसे आज भी जो आपके डीएम महोदय बनते हैं तो पूरे जिला स्तर पर पूरे देश में डीएम का एक ही एग्जाम होता है, वहीं से सेलेक्ट किया जाता है, फिर राज्य सरकारों की सेवा में उनको डाल दिया जाता है।
इसी प्रकार से क्यों ना जुडिशियल सर्विस का एग्जाम हो जिसमें सेलेक्ट किए जाएं कैंडिडेट को, जो स्टेट की सेवा है उसमें दे दिया जाए उनको। जिस प्रकार संघ लोक सेवा आयोग केंद्रीय भर्ती प्रक्रिया आयोजित करता है और सफल उम्मीदवारों के संवर्गों का आवंटन करता है, उसी प्रकार से निचली न्यायपालिका के न्यायाधीशों को केंद्रीय रूप से भर्ती करने और राज्यों का आवंटन करने का प्रस्ताव रखा गया है कि जो जिला न्यायाधीश होते हैं, जो बाद में बढ़ते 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 सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया तक आते हैं, क्यों ना उनकी भर्तियों को क्या कर दिया जाए, तो सेंट्रलाइज कर दिया जाए। क्या इससे पहले भी इसके प्रस्ताव आए हैं? बहुत बार इसके प्रस्ताव किए गए हैं। ए आई जे एस को पहली बार 1958 में विधि आयोग की चौदहवीं रिपोर्ट के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। 1958 में न्यायाधीशों की भर्ती और प्रशिक्षण के लिए मानक केंद्रीकृत परीक्षा आयोजित करने के लिए यूपीएससी जैसे वैधानिक या संवैधानिक निकाय पर चर्चा की गई है। विधि आयोग को 1978 की रिपोर्ट में इस विचार को फिर से प्रस्तावित किया गया, जिसमें निचली अदालतों में मामले की देरी और एरियर पर चर्चा की गई थी। 2006 में फिर से कार्मिक लोक शिकायत कानून और न्याय पर संसदीय स्थायी समिति ने अपने पंद्रहवीं रिपोर्ट में अखिल भारतीय न्यायिक सेवा के विचार का समर्थन किया और एक मसौदा विधेयक भी कब किया था तैयार, तो 2006 में तैयार किया था। सर्वोच्च न्यायालय का क्या रुख है इस पर? तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया क्या बोलता है कि उन्नीस सौ बिरानवे में ऑल इंडिया जजेज एसोसिएशन बनाम the union of India, all India जजेज एसोसिएशन, जज का जो संघ है बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के केस में सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्र को ए आई जे एस स्थापित करने का निर्देश दिया था। यानी कि सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट इसको लेकर क्लियर है कि भाई इसको स्थापित करना चाहिए और केंद्र सरकार भी इसमें प्रक्रिया को बनाने में लगी हुई है। जल्द ही आपको ये दिखेगा ये सर्विस। तिरानवे में फैसला की समीक्षा की गई। हालांकि अदालत ने इस मुद्दे पर पहल करने की केंद्र को स्वतंत्र छोड़ दिया है। 2017 में सर्वोच्च न्यायालय ने जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति के मुद्दे पर स्वतः संज्ञान लिया और एक केंद्रीय चयन तंत्र का प्रस्ताव भी रखा कि एक सेंट्रल रूप से एक तंत्र होना चाहिए, सिस्टम होना चाहिए जो पूरे देश भर में जितने जिला न्यायाधीश नियुक्त होते हैं उन सभी को एक ही जगह से चयनित करके भेजा जाना चाहिए। जैसे आईएएस को भेजा जाता है, जैसे आईपीएस, जैसे आईएफएस इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के जो होते हैं उनको भेजा जाता है। इन सभी को क्या करना चाहिए, तो इसी प्रकार से जज को भी नियुक्त करना चाहिए। वरिष्ठ अधिवक्ता अरविंद दत्तार, जिन्हें न्याय अदालत द्वारा न्याय मित्र, अदालत का मित्र नियुक्त किया गया था, ने सभी राज्यों के लिए अवधारणा नोट परिचालित किया, जिसमें उन्होंने अलग राज्य परीक्षा के बजाय एक सामान्य परीक्षा आयोजित करने की सिफारिश की। योग्यता सूची के आधार पर उच्च न्यायालय साक्षात्कार के माध्यम से न्यायाधीशों की नियुक्ति करेंगे। कौन करेगा? तो उच्च न्यायालय साक्षात्कार के माध्यम से। दातार ने कहा, इन्होंने दातार महोदय ने कहा कि यह संवैधानिक ढांचा को न तो परिवर्तित करेगा, न ही राज्यों या उच्च न्यायालय की शक्तियों को प्रभावित करेगा। उन्होंने बोला कि इससे न तो संवैधानिक ढांचा बिगड़ेगा, न तो न्यायालय, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, इन सब की शक्तियों को छीन करेगा। बस ये क्या होगा, तो बस हमारे पास एक सेंट्रल रूप से क्या होना चाहिए, न्यायाधीशों का तंत्र होना चाहिए, जिसको हम जहां पर चाहें वहां पर नियुक्त कर सकते हैं। ए जे I S के लाभ क्या हो सकते हैं?
कुशल न्यायपालिका होगा इससे, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस होगा। सरकार ने भारत की ease of doing business ranking में सुधार के अपने प्रयास में निचली न्यायपालिका में सुधार का लक्ष्य रखा है कि हम डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो कोर्ट होते हैं उसमें सुधार करेंगे, क्योंकि देखिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तो सही काम करती ही है। आरोप किस पर लगते हैं आपने देखा होगा ज़्यादा, तो आरोप लोअर कोर्ट पर ज़्यादा लगते हैं। हाई कोर्ट पर भी आरोप लगते हैं, पिछले साल ही पटना हाई कोर्ट पर भी आरोप लगा था बहुत सारे चीज़ों का, लेकिन दरअसल में निचली जो कोर्ट होते हैं उन पर ज़्यादा आरोप लगता है। जनसंख्या अनुपात में न्यायाधीशों को नियुक्त करना, एक विधि आयोग की रिपोर्ट उन्नीस सौ सैंतालीस सिफारिश की कि भारत में दस दशमलव पाँच जीरो न्यायाधीश की तुलना में प्रति मिलियन जनसंख्या पचास न्यायाधीश होने चाहिए। अभी दस ही हैं, लेकिन पचास न्यायाधीश कम से कम होने चाहिए। ओके, अब स्वीकृत संख्या के मामले में यह आंकड़ा बीस न्यायाधीशों पार कर गया, लेकिन यह अमेरिका या यूके की तुलना में क्रमशः एक सौ सात व इक्यावन न्यायाधीश प्रति मिलियन लोगों की तुलना में कुछ भी नहीं है। अभी बीस न्यायाधीश ही एक मिलियन लोगों पर, दस लाख लोगों पर मात्र बीस न्यायाधीश हैं अपने देशों में। अमेरिका में एक सौ सात हैं और यूनाइटेड किंगडम में इक्यावन न्यायाधीश काम करते हैं। जब आपको कानून का राज स्थापित करना होता है ना, वास्तविकता में लोगों को न्याय देना होता है ना, तो आप इन चीज़ों पर ध्यान देते हो, नहीं तो बाकी चीज़ें तो हैं ही ध्यान देने लायक। इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए भाई कि हमारे देश में हॉस्पिटल कितने हैं, न्यायाधीश कितने हैं, पुलिस बलों की संख्या कितनी है, क्योंकि यही तो चीज़ें लोगों को चाहिए। लोगों को थोड़ी ना हवाई जहाज़ में बैठकर चांद पर जाना है यार, वो तो बड़े लोगों की चीज़ें होती है ना। मैं क्या बता रहा हूँ, सामान्य लोगों के लिए यही सब दिक्कतें होती हैं कि कोर्ट में उनके केस पड़े हुए हैं दस दस साल से, वो निपट नहीं रहा है, तो ये सामान्य लोगों से जुड़ा हुआ मुद्दा होता है। समाज के सीमांत वर्गों का उच्च प्रतिनिधित्व है। सरकार के अनुसार ए आई जी एस समाज में हाशिए पर जीवन यापन कर रहे लोग और वंचित वर्ग के समान प्रतिनिधित्व के लिए आदर्श समाधान होगा। देश में साढ़े तीन सौ से चार सौ मात्र न्यायाधीशों के परिवार हैं जिनका पूरा न्याय प्रणाली पर कब्जा है। सही शब्द में यूज कर, कब्जा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया दुनिया भर में लिबरलाइजेशन का काम करने के लिए बोलती है कि एलजीबीटी को लागू करो, ये करो, वो करो, फलाना ढिकाना, सब समाज पर वो बहुत सारी चीज़ों को थोपते हैं, लागू भी करते हैं, सही भी लागू करते हैं कितनी बार, लेकिन अपने ऊपर अभी कभी कभी भी उन्होंने कुछ भी लागू नहीं किया कि हमारे जो न्यायाधीश आ रहे हैं, क्यों एक ही परिवार के तीन तीन न्यायाधीश बन रहे भाई, वहाँ पर परिवारवाद है, वो आपको दिखना चाहिए था। तो ए आई जे एस जब स्थापित होगा तो जो परीक्षा पास करेगा वो सब न्यायाधीश बन सकते हैं और जहाँ तक मर्जी वहाँ तक बन सकते हैं। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, आज भी सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कोई पारदर्शी प्रक्रिया नहीं है। हाई कोर्ट में न्यायाधीशों की नियुक्ति और ट्रांसफर का कोई पारदर्शी प्रक्रिया नहीं है आज भी। सही सुन रहे हैं आप, कोई पारदर्शी प्रक्रिया नहीं है आज भी, ठीक ना। तो इसको भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। प्रभावशाली समूह को आकर्षित करना, सरकार का मानना है कि अगर ऐसी कोई सेवा स्थापित होती है जिससे प्रभावशाली लोगों का एक समूह बनने में मदद मिलेगी जो बाद में उच्च न्यायपालिका का हिस्सा बन सकते हैं।
बॉटम अप अप्रोच, भर्ती में बॉटम अप अप्रोच न्याय, निचली न्यायपालिका में भ्रष्टाचार और भाई भतीजावाद जैसे मुद्दों का समाधान करेगा कि भाई नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ना चाहिए, ठीक है, बॉटम अप अप्रोच होना चाहिए, ठीक है, कि सामान्य वर्ग से जिस प्रकार से कोई दलित वंचित का बच्चा भी आईएएस का एग्जाम पास करके जा सकता है, तो दलितों के मुद्दों को ज़्यादा अच्छे तरीके से वो क्या करेगा, तो एड्रेस कर पाएगा। उसी प्रकार से अगर सभी क्षेत्रों से न्यायाधीश बनकर आएंगे देश में और वो ऊंचले कोर्ट तक जाएंगे, ऊंचे कोर्ट तक, देखिए एक बार को हो सकता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में न्यायाधीश बन जाते हैं, लेकिन प्रक्रिया चूंकि पारदर्शी नहीं है इसलिए ऊंचले कोर्ट तक, ऊंची कोर्ट तक नहीं जा पाते हैं वो लोग, ठीक है। तो ये सबसे क्या होगा, कहीं ना कहीं न्यायिक सुधार अपने देश में लागू होगा। आलोचना किस हिसाब से की जाती है? राज्यों की शक्ति का अतिक्रमण, केंद्रीकृत भर्ती प्रक्रिया को संघवाद की भावना के विरुद्ध वो संविधान द्वारा प्रदत्त राज्यों की शक्तियों का अतिक्रमण के रूप में देखा जा रहा है। यह राज्य विशिष्ट को संबोधित नहीं करेगा। कई राज्यों का तर्क है कि केंद्रीय भर्ती प्रक्रिया उन राज्य विशिष्ट चिंताओं को दूर करने में सक्षम नहीं होगी जो अलग अलग राज्यों में मौजूद हैं। कई सारे राज्यों के अलग अलग अपनी चिंताएं होती हैं, उस चीज़ को ये एक्सेस कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, इसको लेकर चिंताएं बन रही है। ठीक है, चिंता तो होती रही, लेकिन आपको समाधान की तरफ में भरना चाहिए। अब चिंता कौन कौन सी है भाई? तो देखिए उदाहरण के लिए भाषा प्रतिनिधित्व इस संबंध में मुख्य मुद्दा होगा। न्यायपालिका कार्य क्षेत्रीय भाषाओं में संचालित होते हैं जो केंद्रीय भर्ती से प्रभावित हो सकते हैं। न्यायिक कार्य जो निचली अदालत में होते हैं वो क्षेत्रीय भाषा में होते हैं। देखिए सुप्रीम कोर्ट में तो आर्टिकल 338 के तहत है शायद कि केवल इंग्लिश में ही आप क्या कर सकते हो, डिबेट कर सकते हो। लेकिन निचले कोर्ट में जब आप जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वगैरह में, तो वहाँ पर लोकल लैंग्वेज भी चलता है, हिंदी चलता है, इंग्लिश चलता है। तो अगर आप आईजीएस में किसी तमिलनाडु के लड़के को आप बिहार में न्यायाधीश बना देंगे तो वो फिर तंत्र वहाँ पर क्या करेगा, तो प्रभावी नहीं हो पाएगा, ठीक है। लेकिन इसमें फिर इसका काट क्या आता है, इसका तर्क क्या दिया जाता है कि किसी आईएएस तमिलनाडु का उसको भी तो बिहार में लगाया जा सकता है, तब तो कोई दिक्कत नहीं आती है, तब तो दिक्कत नहीं आती है ना। वहाँ पर भी तो मैनेज करते हैं ना अधिकारी कि किस प्रकार से भाषा को मैनेज किया, उनको भाषा की ट्रेनिंग भी दी जाती है और भाषा सीखते भी हैं जिस भी राज्य में उनका होता है, तो वो भाषा कोई ज़्यादा बड़ा दिक्कत नहीं है। और भारत का एकीकरण भी होगा इससे, क्या हो गया, नॉर्थ ईस्ट का कोई क्यों नहीं बन सकता बिहार के पटना में न्यायाधीश, भाई बनना चाहिए। स्थानीय आरक्षण के लिए प्रतिकूल। इसके अलावा यह व्यवस्था जाति के आधार पर आरक्षण और राज्य में ग्रामीण उम्मीदवारों या भाषाई अल्पसंख्यकों को प्रतिकूल, प्रतिकूल प्रभाव डाल सकती है। शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत के विरुद्ध है। शक्तियों का पृथक्करण आर्टिकल 50 डीपीएसपी में दिया हुआ है, ये चीज़ डीपीएसपी में दिया हुआ शक्तियों का पृथक्करण, जहाँ पर जो न्यायपालिका है वो कार्यपालिका से बिल्कुल ही अलग रहेगी। संवैधानिक अवधारणा के आधार पर इसका विरोध किया जा रहा है। एक केंद्रीय परीक्षा परीक्षण जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति में कार्यपालिका को शक्ति देगा कि न्यायाधीश किसको बनाना चाहिए किसको नहीं, और इसके कारण से क्या होगा, तो शक्तियों के पृथक्करण का उल्लंघन होगा। अगला है कि संरचनात्मक मुद्दों को संबोधित नहीं करेगी। अखिल भारतीय न्यायिक सेवा के निर्माण से निचली न्यायपालिका के समक्ष मौजूदा संरचनात्मक मुद्दों का समाधान नहीं होगा। उन मुद्दों के समाधान के लिए हमें कुछ और करना पड़ेगा।
उन्नीस सौ तिरानवे अखिल भारतीय न्यायाधीश संघ के मामले में राज्य में एकरूपता लाकर विभिन्न वेतनमान और पारिश्रमिक के मुद्दों को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संबोधित किया गया था। विशेषज्ञों का तर्क है कि सभी स्तरों पर वेतन बढ़ाना और यह सुनिश्चित करना कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का एक अंश निचली न्यायपालिका से चुना जाएगा, गुणवत्तापूर्ण प्रतिभा को आकर्षित करने के लिए केंद्रीय परीक्षा से बेहतर विकल्प हो सकता है। कुछ विशेषज्ञों ने तर्क दिया है कि निचली न्यायपालिका से हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में कौन आएगा, अगर इसको लेकर हमने एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम बना लिया ना, तो हमें ए आई जी एस की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आज भी ट्रांसपेरेंट सिस्टम इसके लिए नहीं है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में कौन जाएगा, इसको लेकर बड़े स्तर पर विवाद होते, भ्रष्टाचार भी होते, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। तो आज भी उसके लिए कोई ट्रांसपेरेंट प्रणाली अपने देश में मौजूद नहीं है। ओके, तो इसको अगर बना लिया जाएगा तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब वर्तमान विधि क्या है, तो अब वर्तमान में कैसे नियुक्ति होती वो तो पता चले भाई। भारत के संविधान का अनुच्छेद 233 व 234 जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति संबंधी तथा इस विषय का राज्य के अधिकार क्षेत्र में रखते हैं। चयन प्रक्रिया राज्य लोक सेवा आयोग व संबंधित उच्च न्यायपालिका न्यायालय द्वारा संचालित की जाती है, क्योंकि उच्च न्यायालय राज्य में अधीनस्थ न्यायालय पर अपने अधिकार का क्षेत्र का प्रयोग करता है। हाई कोर्ट के अंदर में उस राज्य के सभी जिला न्यायालय आते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के पैनल परीक्षा के बाद उम्मीदवारों का साक्षात करते हैं और नियुक्ति के लिए उनका चयन करते हैं। मतलब हम ही राम हैं, हम ही रहीम हैं, हम ही परीक्षा लेंगे, हम ही इंटरव्यू लेंगे, हम ही सब कुछ डिसाइड करेंगे। तो न्यायालय का अपना एक तंत्र अलग ही है, बिल्कुल वो ट्रांसपेरेंट नहीं है। इसी को लेकर बार-बार सवाल उठाए जाते हैं। निचली न्यायपालिका के जिला न्यायाधीश स्तर तक के सभी न्यायाधीशों का चयन प्रांतीय सिविल सेवा न्यायिक परीक्षा के माध्यम से किया जाता है, जो स्टेट का जुडिशियल का एग्जाम होता है उसके माध्यम से किया जाता है। ठीक है, तो ये पूरा समझा दिया मैंने आपको, ए आई जी एस भी समझा दिया, गिग इकॉनमी भी समझा दिया, 2019 का एक्ट भी समझा दिया है आपको, और सुप्रीम कोर्ट और न्यायपाल, सुप्रीम कोर्ट और संसद में सर्वोच्च कौन है वो भी समझा दिया है मैंने आपको। आज का news paper discussion यहीं तक था। कैसा लगा है वीडियो जरूर बताइए कमेंट करके, और पेड ग्रुप ज्वाइन करना हो तो टेलीग्राम पर मुझे मैसेज कीजिए, आपको ज्वाइन करवा दूंगा मैं। Okay, thank you so much आप सभी का।